नमस्कार दोस्तों, मैं miscellaneous master फिर से हाजिर हूं अपने एक नए वीडियो के साथ। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देख सकें। दोस्तों, मैं आज के इस वीडियो में Post Preference के बारे में बताने जा रहा हूँ। जो लोग CHSL- 2018 में सेलेक्ट हो गए हैं उन सबको, बहुत सारे लोगों को अभी भी डाउट है कि इसके बाद का प्रोसेस क्या होगा, तो मैं वो प्रोसेस वाइज आपको सब कुछ डिटेल्स में बता दूंगा और कौन सा पोस्ट में क्या काम होता है वो सब के बारे में भी बेसिक इन्फॉर्मेशन मैं दे दूंगा, ताकि आपको ये आइडिया लग जाए कि कहाँ पे पोस्ट क्या चूज करने पे और क्या काम वहाँ पे करना होगा। जैसे कि आप ये चैनल पे देख सकते हैं कि मैं ऑलरेडी बहुत सारे इससे रिलेटेड वीडियो बनाते रहता हूँ। ये rule-38 जो लोग डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लिए हैं उन लोगों के लिए सब है। जो लोग दूसरे सर्कल को ज्वाइन किए हुए हैं, मान लिया कोई वेस्ट बंगाल का है और अगर वो चेन्नई में ज्वाइन किया या तमिलनाडु आंध्रा में ज्वाइन किया, तो rule-38 transfer का एक प्रोसेस है डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट में, उसके तहत वो ट्रांसफ़र ले सकता है। तो उन सब के बारे में वीडियो है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड जो भी रूल रेगुलेशन आते हैं वो सारे इस पर आपको वीडियो मिल जाएंगे। तो जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, सारे लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलते रहेंगे यहाँ पे। पहले हम देख लेते हैं कि कैडर Preference के लिए बेस्ट क्या होगा और किसमें क्या काम होता है, उसके बारे में मैं आपको बेसिक डिटेल्स बता देता हूँ। पहले ये जो आप अभी देख रहे हैं, ये लास्ट ईयर जो CHSL हुआ था उसके बाद जब सबको स्टेट पता चल गया कि किसको कौन सा स्टेट मिला, उसके बाद Post Preference का ऑप्शन आता है। अभी जैसा कि CHSL ने रिजल्ट जारी कर दिया, जिन लोगों का पोस्टल असिस्टेंट सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए सिलेक्शन हुआ उनसे अब स्टेट का प्रेफरेंस पूछा जाएगा, जिसको कि सर्कल बोलते हैं। सर्कल, पोस्टल सर्कल के बारे में पूछा जाएगा कि आपका प्रेफरेंस डाले कि पहला आपका Post Preference पोस्ट सर्कल कौन सा है। मतलब जो लोग बिहार के लिए पहला देना चाहते हैं वो बिहार देंगे, बंगाल देंगे, जो आपका सर्कल देना चाहते हैं वो प्रायोरिटी बेसिस पे आपको अप्लाई कर देंगे। उसके बाद वो आपको सर्कल अलॉट कर दिया जाएगा। सर्कल एलोकेशन में भी मैं बता दे रहा हूँ प्रायोरिटी क्या होती है। पहला प्रायोरिटी जो होता है वो पर्सन विद डिसेबिलिटी जो है, PWD candidate, और उसके बाद एक्स सर्विसमैन, इनको सबसे पहले सर्कल अलॉट किया जाएगा। उसके बाद से जो सर्कल का एलोकेशन होता है वो मेरिट बेसिस पे होता है। मान लिया कि 10 लोगों ने बिहार सर्कल चूज किया पहला प्रायोरिटी के कि मैं 10 लोग जो हैं वो बिहार सर्कल जाना चाहते हैं, लेकिन बिहार सर्कल के लिए 5 वैकेंसी है। तो वैसे केस में पहले देखा जाएगा कि कोई फिजिकली चैलेंज या एक सर्विसमैन है कि नहीं उन 10 लोगों में। अगर 10 लोगों में कोई है तो सबसे पहले उन दो, उन लोगों को सीट दे दिया जाएगा। अगर 2 लोग वैसे हो गए तो अब बचा सीट 3 सीट, 5 सीट था, 2 लोग PWD और एक सर्विसमैन हो गए तो 3 सीट बचा। तो 3 सीट में जो टॉप 3 होंगे जो कि बिहार सर्कल चूज किए होंगे उनको अलॉट कर दिया जाएगा। बाकी जो लोग बचेंगे, जो लोगों ने पहला प्रेफरेंस बिहार दिया होगा उनको सेकंड प्रेफरेंस के लिए कंसीडर किया जाएगा। उनका सेकंड प्रेफरेंस क्या है, वहाँ के वो रैंक में आते हैं कि नहीं, ऐसे करके प्रेफरेंस तैयार किया जाता है। तो आप अपना प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग जो लोग जिनका नेटिव में चाहते हैं तो अपना नेटिव के हिसाब से या फिर नियर बाई स्टेट के हिसाब से अपना प्रेफरेंस डाल सकते हैं। जब वो प्रेफरेंस आप एक बार डाल दीजिएगा तो उसके बाद से आपका सर्कल एलो एलोकेशन हो जाएगा कि आपको कहाँ पे मतलब कौन से स्टेट में मिलने वाला है, वो फाइनल हो जाएगा कि इस स्टेट में मिलेगा। तो उसके बाद का ये प्रोसेस है। ये मैं जो बता रहा हूँ, जब सर्कल आपको मिल जाएगा तो उसके बाद पोस्ट कैसे चूज करना है और किस पोस्ट के लिए, तो ऐसे फिर से आपको ऑप्शन दिया जाएगा जब सर्कल मिल गया। जैसे कि ये यूपी सर्कल ने जारी किया था, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं यूपी सर्कल लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश में जिन लोगों का सिलेक्शन हो गया था कि हाँ उनको यूपी में ही पोस्टिंग मिलने वाला है, तो ऐसे करके सर्कल वाइज सब अपना अपना प्रेफरेंस डाली करते हैं। इसमें देख लीजिए, जैसे पहला दिया गया है, इसमें भी वही बोला जा रहा है। जैसे पॉइंट ए में बोल रहा है कि जो डिवीज़न का एलोकेशन होगा, कैडर और डिवीज़न का एलोकेशन होगा, वो मेरिट बेसिस रैंक बेसिस पे किया जाएगा। लेकिन उसमें एक्सेप्शन किसको है, पीडब्ल्यूडी और एक्स सर्विसमैन। सबसे पहले इन दो कैंडिडेट को यहाँ भी Post Preference में भी एलोकेशन पहले मिलेगा पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को, और उसके बाद एक्स सर्विसमैन को। इनको रैंक से कोई मतलब नहीं है, इनका जो भी इनका पहला प्रायोरिटी होगा। मान लिया कि कोई पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है जो कि सर्कल ऑफिस चाह रहा है, तो सबसे पहले सर्कल ऑफिस में उसको पोस्टिंग मिल जाएगी। उसके बाद भी अगर सर्कल ऑफिस में कुछ सीट बच रहा है तो फिर जिन्होंने अप्लाई किया उनको रैंक वाइज दिया जाएगा। तो ये दो पीडब्ल्यूडी और एक्स सर्विसमैन का जो कोटा है वो फिल हो जाएगा। उसके बाद का जो एलोकेशन होगा वो रैंक बेसिस पे होगा, जिसका जो रैंक होगा उसके अकॉर्डिंग उसको मिलाएगा मिलेगा। तो इसमें पोस्ट दे दिया जाता है। जो टोटल पोस्ट है यहाँ पे छः का दिया गया है, ये सर्कल वाइज एक दो कम हो सकता है, लेकिन जो ये शुरू के चार हैं, जैसे कि postal assistant in post office, sorting assistant in RMS office, postal assistant in SBCO, postal assistant in circle office और रीजनल ऑफिस, ये चार सारे सर्कल में आपको ऑप्शन मिलेंगे। ये भी मिलेगा postal assistant in MMS, ये भी मिलेगा। फॉरेन पोस्ट का हो सकता है कुछ जगह मिले, कुछ जगह ना भी मिले। तो ये पाँच छः आपको हर एक जगह Post Preference मिलेंगे। इसको कैडर बोल सकते हैं कि आपको किसको पोस्टल मिलेगा, किसी को सॉर्टिंग असिस्टेंट मिलेगा, किसको पोस्टल असिस्टेंट मिलेगा, लेकिन एस बी सी ओ में मिलेगा, postal assistant C O R O में। तो ये सारे ऑप्शन हैं। मैं धीरे धीरे आपको बता दे रहा हूँ कि क्या Post Preference आप डालने से आपको अच्छा होगा और किसमें क्या काम होता है वो भी मैं आपको बता दूंगा। अब वीडियो में लास्ट तक बने रहें। जो पहला प्रेफरेंस दिया गया है postal assistant, postal assistant in post office, इनका नॉर्मल काम होता है, जैसे कि आप post office में जब कभी भी गए होंगे लेटर बुक कराने के लिए या फिर पैसे मनी ऑर्डर करने के लिए, तो वो सारे जो काम होते हैं वो postal assistant in post office, जो काउंटर पर बैठे होते हैं आपके स्पीड पोस्ट बुक करने के लिए, पार्सल बुकिंग के लिए, या फिर रजिस्टर लेटर बुक करने के लिए, या मनी ऑर्डर बुक करने के लिए, वो सारे पोस्टल असिस्टेंट होते हैं। तो ये काम होता है postal assistant in post office. इसके अपने बेनिफिट है। इसका बेनिफिट ये है कि आपके ये ऑलमोस्ट हर एक गांव के, चाहे वो शहर हो या विलेज हो, नियर बाई पोस्टिंग मिल सकता है। लेकिन और वैकेंसी भी सबसे ज़्यादा इसी में होता है। तो जो लोग अपना होम टाउन चाह रहे हैं, उनको अगर लग रहा है कि होम टाउन मिल सकता है उनके रैंक रैंक से, तो इसको भी कंसिडर कर सकते हैं।
सेकंड सॉर्टिंग असिस्टेंट है। मैं ये प्रायोरिटी बेसिस पे नहीं बता रहा, मैं अभी आपको एक्सप्लेन एक बार कर दे रहा हूँ सबका काम, फिर आपको बताऊँगा कि सबसे अच्छा ऑप्शन इसमें से कौन सा है और क्यों है। उसके बाद है sorting assistant in R M S, sorting assistant in rail mail service. तो आप बहुत लोगों को होता है कि रेलवे का नाम सुनकर उनको लगता है कि इनका ड्यूटी, सॉर्टिंग असिस्टेंट का ड्यूटी रेल रेल या ट्रेन में होता होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि सॉर्टिंग असिस्टेंट का ड्यूटी ट्रेन में हो, इनका रेलवे स्टेशन पे हो सकता है। आरएमएस ऑफिसेज जो छोटे आरएमएस ऑफिसेज हैं वो रेलवे स्टेशन पे होते हैं, बाकी जो बड़े शहरों में हैं वो एयरपोर्ट पे भी हो सकते हैं या मेन शहर में भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर इनका ऑफिस जो होंगे वो शहर में ही होते हैं। मतलब गांव देहात में, जैसे post office गांव देहात में भी होता है, वैसे सॉर्टिंग ऑफिस जो होगा आरएमएस ऑफिस होगा वो गांव देहात में नहीं होगा, शहर में ही होते हैं आरएमएस ऑफिस। अगला जो है postal assistant in SBCO, saving bank corporation बोलते हैं इसको, एसबीसीओ को। तो पोस्टल असिस्टेंट सेविंग बैंक, जैसा कि आप जानते हैं कि post office बैंकिंग का भी काम करता है, तो सेविंग बैंक कॉरपोरेशन में बैंकिंग से रिलेटेड जो post office का बैंकिंग वाला काम होता है उससे रिलेटेड यहाँ पे काम होता है। इसमें भी आपको डिवीजन, अगर आप सेलेक्ट भी हो रहे हैं S B C O cadre में तो आपको स्टेट ही दिया जाता है, उसके बाद आपको ऑफिस मिलता है। और S B C O offices सारे बड़े post office में ही होते हैं, ये छोटे post office में नहीं होते हैं। अगला जो कैडर है postal assistant in circle office regional office, ये एडमिन वाला काम होता है, एडमिनिस्ट्रेटिव काम जितना भी होता है post office का वो C O R O circle office और रीजनल ऑफिस में होता है। तो पोस्टल असिस्टेंट को वहाँ भी पोस्टिंग मिलता है, जो कि एडमिनिस्ट्रेटिव काम होते हैं। जितने सब post office के हायर ऑफिशियल है, हायर ऑफिसर्स हैं, उन सब लोगों के बीच में रह के काम करना होता है। तो काम अच्छा है, लेकिन मतलब जिम्मेवारी वाला काम है। P A in circle office regional office. P A M M S postal assistant in mail motor service जो होता है उसमें के लिए। तो जैसा कि आप लोग जो भी शहर में रहे हो या गांव में भी रहे हो तो आप post office के रेड कलर के वैन देखते होंगे जो कि लेटर को एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस में ले जाने का काम करता है, तो वो एम एम एस सर्विस है। तो ऐसा ना समझे कि आपको ड्यूटी उस गाड़ी में मिलेगा, आपका ड्यूटी गाड़ी में नहीं होगा, आपका ऑफिस में ही काम होगा। लेकिन वो जो गाड़ी आ रहा है जा रहा है उन सब का डिटेल्स का आपको काम होता है, ऑफिस वर्क ही है इसमें भी। लेकिन जो गाड़ी आ जा रही है उन सब का डिटेल्स आपको तैयार करना है, कौन गाड़ी कितने बजे आई, कहाँ गई, कैसे आई, वो सब का डिटेल्स इसमें मेल मोटर सर्विस जो पोस्टल असिस्टेंट होते हैं उन लोगों का होता है। Postal assistant foreign post office होता है, ये पोस्टल स्टाम्प डिपो अलीगढ़ में, ये सब जगह नहीं होगा, कुछ जगह होता है कुछ जगह नहीं भी होता है। पोस्टल स्टाम्प डिपो जो होते हैं वहाँ पे जो post office के लिए स्टेशनरी या स्टाम्प जो होते हैं उन सब का प्रिंटिंग होता है, फिर सप्लाई होता है। तो यहाँ पे भी वैकेंसी कभी कभी रहता है, लेकिन ये वाला कैडर जो है छः नंबर ये सब जगह नहीं होगा, लेकिन कुछ जगह और भी कैडर होते हैं अलग अलग सर्कल वाइज, तो सर्कल पर डिपेंड करेगा। जब और भी डिटेल्स इसके आएंगे, जैसे जैसे जब सर्कल एलोकेशन हो जाएगा उसके बाद Post Preference का नोटिफिकेशन आता है, तो सारे सर्कल अपना ऐसे करके जारी करते हैं।
उसमें वो लोग सारे डिवीज़न का, जैसे ये postal assistant one two forty six जारी किया है, इसमें डिवीज़न का नाम होगा वन टू फोर्टी सिक्स, आपको डिवीज़न चूज करने का। अब मैं इसमें बता दे रहा हूँ, पहले तो काम आप बेसिक समझ गए कि इसमें किसमें क्या काम होता है। सॉर्टिंग असिस्टेंट ही एक ऐसा ऑफिस है जो कि ट्वेंटी फोर आवर ओपन होता है। ज़्यादातर जो आरएमएस ऑफिस होते हैं, जो छोटे आरएमएस ऑफिस है वो हो सकता है कि सिर्फ रात को चलते हों, दिन को ना खुलते हों। जो भी थोड़े से बड़े ऑफिस हैं जहाँ पे काम है वो ट्वेंटी फोर आवर ओपन होते हैं, जो भी शहर में है। तो RMS office twenty four hour open होता है, तो इसके कारण इसमें शिफ्ट वाइज ड्यूटी होता है। इसमें नाइट में भी ड्यूटी होता है, मॉर्निंग शिफ्ट भी होता है, आफ्टरनून शिफ्ट और नाइट शिफ्ट। नाइट शिफ्ट इसमें बारह घंटे का होता है, लेकिन उसके बेनिफिट भी है नाइट शिफ्ट वालों का। बारह घंटे ड्यूटी होने का उनको थर्टी सिक्स आवर का रेस्ट मिलता है, मतलब एक नाइट करने के बाद अगला पूरा दिन, फिर पूरा रात, फिर पूरा दिन, इतना दिन का इनको छुट्टी मिलता है। बोल सकते हैं कि बारह से तेरह नाइट पूरे महीने में इनको बारह से तेरह नाइट करना होता है। अगर वीकली ऑफ वगैरह सब काट दें तो जो नाइट में सॉर्टिंग असिस्टेंट होते हैं आरएमएस में, उनको बारह से तेरह नाइट ही ड्यूटी करना होता है। तो जो लोग एग्जाम के व्यू से या और भी आगे स्टडी कुछ करना चाहते हैं, एक्स्ट्रा उनको टाइम चाहिए, कुछ लोगों का पार्ट टाइम बिजनेस है, तो उनके लिए सॉर्टिंग असिस्टेंट ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पे उनको नाइट में ड्यूटी करने का मौका मिलता है। तो तैयारी करने के लिए अगर कोई एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं या फिर कुछ पार्ट टाइम बिजनेस उनका है तो उनके लिए अच्छा ऑप्शन है। और अगर मैं अपने हिसाब से बताऊं तो मेरे हिसाब से P N C O R O अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पे वीकली फाइव डे ऑफिस होता है। नॉर्मल जो मंडे टू फ्राइडे होगा, सैटरडे संडे दो दिन वीकली ऑफ होता है P N C O R O के लिए। यहाँ पे वैकेंसी कम होगा। दूसरा इसका एक और नुकसान आपको हो सकता है कि जो लोगों को अगर होम स्टेट नहीं मिल रहा, अगर वो किसी दूसरे स्टेट में उनको मिल रहा है, तो उनको मैं बोलूँगा कि P A C O R O ना चूज करें, क्योंकि उनको फिर अगर बाई चांस फ्यूचर में उनका हो रहा है कि मैं होम स्टेट में ट्रांसफ़र जाना चाहता हूँ, जैसे कि post office में जो ट्रांसफ़र रूल है उसका दो साल का है कि जब आपका दो साल पूरा हो जाएगा तो अप्रैल से जून के बीच में आप ट्रांसफ़र अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ पे भी आप जाना चाहते हैं पूरे ऑल ओवर इंडिया में, आप होम स्टेट जाना चाहते हैं कहीं भी, तो P S C O R O के लिए वैकेंसी बहुत कम होता है, क्योंकि इसके ऑफिसेज कम है, तो इसलिए आपको ट्रांसफ़र में दिक्कत होगा। जिनको अपना होम टाउन मिल रहा है, होम स्टेट मिल रहा है, वो P A C O R O में जा रहे हैं तो उनके लिए ठीक है अगर उनको ट्रांसफ़र नहीं लेना है। लेकिन जिन लोगों को अगर अपना होम स्टेट नहीं मिल रहा, मतलब दूसरे स्टेट में अगर उनकी पोस्टिंग मिल रही है, क्योंकि ये Post Preference चूज करने से पहले आपको ये फाइनल हो गया रहता है कि मेरा कौन सा स्टेट मिलने वाला है। तो अगर आपको होम स्टेट नहीं मिल रहा तो मैं उनके लिए बोलूँगा कि वो सी ओ आर ओ पहला प्रेफरेंस ना दें, और जिनको अपना होम स्टेट मिल रहा है वो पहला Preference C O R O दे सकते हैं अगर उनको मंडे टू फ्राइडे वर्क करना है और दूसरा एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क में उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे जिम्मेवारी वाला काम होगा, क्योंकि सारे जो post office के सीनियर ऑफिसर्स होते हैं उनके बीच में आपको रहना है, उनके बीच में काम करना है। तो पहला Preference ये दे सकते हैं, लेकिन मैंने कंडीशन रखा कि जो लोगों को होम स्टेट नहीं मिल रहा है वो फ्यूचर में अपना ट्रांसफ़र का सोच रहे हैं तो वही इसका Preference ना दे। उनके लिए जो लोग ट्रांसफ़र के लिए दूसरे सर्कल में उनको पोस्टिंग मिल रहा है, दूसरे स्टेट में मिल रहा है, अगर उनको फ्यूचर में ट्रांसफ़र लेना है तो उनके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है पहला दोनों है, postal assistant, sorting assistant cadre. इसमें सीट ज़्यादा मिलेगी, जहाँ भी आप जाना चाहते हैं वहाँ पे आपको ट्रांसफ़र मिलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। उसके अलावा ये जो बाकी तीन पोस्ट हैं यहाँ पे वैकेंसी बहुत कम है, तो आपके ट्रांसफ़र मिलने के चांसेस भी बहुत कम हो जाएंगे। बाकी जिनको होम स्टेट मिल रहा है उनके लिए मैं पहले बता दे रहा हूँ, P A in C O R O best option होगा, पहला ऑप्शन वो डाल सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन अगर फॉरेन पोस्ट है तो फॉरेन पोस्ट डाल लीजिए, फॉरेन पोस्ट में भी काम अच्छा है। उसके बाद बहुत जगह आपको आर एल ओ मिल जाएगा, P A in R L O, return letter office उसको बोलते हैं। अगर वो है जहाँ पे, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि आर एल ओ का ऑप्शन नहीं है, इसलिए मैं आर एल ओ नहीं बता पा रहा हूँ। अगर जिस सर्कल में आर एल ओ का ऑप्शन आ रहा है, रिटर्न लेटर ऑफिस उसको बोलते हैं, तो वो भी डाल सकते हैं, postal assistant in R L O. R L O का काम होता है कि जो भी अनडिलीवर लेटर हो गया, मान लिया कि बहुत सारे लेटर होते हैं जिसमें एड्रेस क्लियर नहीं है, मतलब दोनों एड्रेस, टू एड्रेस भी क्लियर नहीं है, फ्रॉम एड्रेस, या दोनों एड्रेस एग्जिस्ट नहीं करता, कुछ गलती है, वैसा कुछ लेटर हो गया जो कि डिलीवर नहीं हो सकता, ना जा सकता है, ना टू एड्रेस पे जा सकता है, ना फ्रॉम एड्रेस पे, तो वैसे लेटर को आर एल ओ में भेज दिया जाता है। वहाँ बहुत सारे लेटर रहते हैं, अगर कोई क्लेम कर रहा है तो उसको वापस किए जाते हैं। कुछ वैसे होते हैं जो कि लैंग्वेज के कारण रिटर्न चले जाते हैं आर एल ओ। मान लिया कि आप हिंदी स्टेट में रह रहे हैं, आपने हिंदी में कोई एड्रेस लिख के और साउथ के एड्रेस पे पोस्टिंग कर दिया, जहाँ पे हिंदी जो पोस्टमैन है या जहाँ पे हिंदी नहीं चलता, वो लोग तमिल तेलुगु ऐसे बोल रहे हैं, जान रहे हैं, तो वहाँ पे हिंदी वाले लेटर को पढ़ नहीं पाएंगे, तो उसको भी ट्रांसलेशन के लिए या फिर आगे फर्दर क्या एक्शन लेना है उसको भी वो लोग आर एल ओ को भेज देगा कि आर एल ओ में इसको भेजा जाएगा। तो वो सब काम आर एल ओ में होता है। तो बहुत सारे सर्कल होंगे जहाँ पे आपको आर एल ओ का भी निकलेगा। तो अगर आर एल ओ का आपके सर्कल में जो भी आपको सर्कल अलॉट हो, आर एल ओ का ऑप्शन है, वैकेंसी है, तो आर एल ओ भी बेस्ट ऑप्शन है। आप सी ओ आर ओ के बाद आर एल ओ डाल सकते हैं, उसके बाद फॉरेन पोस्ट डाल सकते हैं, उसके बाद एस बी सी ओ डाल सकते हैं, फिर सॉर्टिंग असिस्टेंट डाल सकते हैं, पोस्टल असिस्टेंट मैं सबसे लास्ट में रखूँगा क्योंकि वर्क प्रेशर इन दोनों जगह पे है, दोनों के इन तीनों जगह पे है। मैं बोल सकता हूँ वर्क प्रेशर तीनों जगह पे, फ़र्क यही है कि पोस्टल असिस्टेंट में आपको देहात में, गांव देहात में ही पोस्टिंग मिल सकता है, एंड सॉर्टिंग असिस्टेंट में आपको मोस्टली शहर में ही पोस्टिंग होता है। सॉर्टिंग असिस्टेंट जो भी है रेलवे स्टेशन पे, एयरपोर्ट पे या बड़े शहरों में ही होते हैं, देहात में सॉर्टिंग ऑफिस नहीं है, तो इसलिए सॉर्टिंग असिस्टेंट का ये बेनिफिट है। दूसरा, इसमें आपको छुट्टी का प्रॉब्लम नहीं रहेगा, छुट्टी इसमें आसानी से मिल जाता है क्योंकि लोग ज़्यादा होते हैं, और post office में अगर आपका छोटा ऑफिस मिल गया तो वहाँ पर छुट्टी का आपका प्रॉब्लम रहेगा। लेकिन वैकेंसी सबसे ज़्यादा पोस्टल असिस्टेंट कैडर में ही होता है, तो ज़्यादातर लोगों को मिलेगा तो पोस्टल असिस्टेंट कैडर ही, लेकिन वो अपने हिसाब से वर्कलोड मैं बता दे रहा हूँ पहले क्लियरली, इन दोनों तीनों जगह पर वर्कलोड हमेशा रहेगा।
चाहे आप डे में ड्यूटी करें या नाइट में ड्यूटी करें तो उसके अकॉर्डिंग आप प्रिपेयर प्रिपेयर रहें, वर्कलोड रहेगा। इन बहुत लोग आपको बताएंगे, हाँ कुछ ऑफिस का हो सकता है कि ऑफिस वाइज कहीं पे थोड़ा कम हो सकता है, कहीं पे ज़्यादा, लेकिन मोस्टली वर्कलोड हर जगह पे रहेगा। बस बेनिफिट सी ओ आर ओ वालों के लिए यही है कि वहाँ पे पाँच दिन का वर्क होता है, बाकी सारे ऑफिस जो है वो छः दिन वाले हैं। वीकली ऑफ एक दिन रहेगा, सी ओ आर ओ में दो दिन का ऑफ होता है। यही उन लोगों का बेनिफिट है। बाकी जो लोग चैनल पे नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें, बहुत सारे आपको डिपार्टमेंटल चीज़ें मिल जाएगी, कैसे ट्रांसफ़र होता है, rule-38 क्या होता है, ये सब का भी डिटेल्स मिल जाएगा आपको वीडियो में। और भी जो भी रूल रेगुलेशन आते हैं वो चैनल पर डाले जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।